हाई एवरिवन अब हम अपने सेशन को शिरू करते हैं जो भी सेशन को पहली बार देखे तो मैं उसको बताना चाहूंगा कि हमारे क्लास चो होती है न्यूसपेपर रेडिंग की वो रूटीन से आती है सुबह मॉर्निंग में 8-9 तो आप इसको जरूर देखा करें और मैं कई कई बार एक बात को कहता हूं मैं थोड़ा सा रुके यहां पर समझाना चाहता हूं मैं कई बार कहता हूं कि न्यूसपेपर रेडिंग आपको क्या सीखाता है अगर आप न्यूसपेपर रेडिंग की तरफ जाते हैं तो न्यूसपेपर रेडिंग से आपको बहुत कुछ सी बनाते हैं सबसे पहली चीज़ आपके जो बहुत अच्छी होती है वो क्या है कि आपका grammar का section अच्छा होता है क्योंकि जब आप newspaper में किसी भी sentence को पढ़ते हैं और मैं उसके बारे में explain करता हूं तो ये बास सच है कि आपको पता चलता है कि sentence के इंदर logic क्या लगाए दूसरी चीज़ आप newspaper reading से जो सीखते हैं वो है आपका vocabulary आपका vocabulary section बहुत अच्छा हो जाता है अब देख उना हर बात को कहने का एक नया वर्ड होता है और एक सही वर्ड होता है सठीक वर्ड होता है तो अधिकतर ये देखने को मिलता है कि newspaper के अंदर words को सही तरीके से दिया ज आती है newspaper reading से वो क्या है कि आपके आसपा जितने भी topics हैं उन topics को लेके आपके पास एक data एकटा होता है कल को आपको कोई essay लिखना है तो आप कहीं ना कहीं जान पाते हैं सीख पाते हैं कि किस तरीकी की बात उसमें मुझे लिखने चाहिए ये सारे चीज़ें आपको एक newspaper reading से आपको मिलती हैं तो क्यों ना मैं आज के class में आपको कुछ चीज़ें बताओं और एक किसी विशे के उपर जानकारी दें तो आज के session को शुरू करते हैं बचो ये है education के उपर और क्या है आप अभी देखी लीजीगा मेरे साथ मैं पढ़के बता देता हूं आपको पहले म नहीं पढ़ा है इस सिक्षा होती है पर जैसी इसमें अल शब्द लगता है तो ये शब्द एक adjective का रूप ले लेता है यानि कि educational का मतलब क्यों होगा सिक्षा से जुड़ा education सिक्षा है तो educational सिक्षा से जुड़ा हुआ है मैं आगे पढ़ाओं से पहले एक बात और कहना चाहता हूं कि जब क्लास हो जाए तो मुझे आप अपने अनुभव के बारे में जरूर बताईएगा कि आपको कैसा अनुभव रहा और इनमें से कौन सी चीजह आप चाहते है कि मैं और जाद आपको बारे किसे करा हूं तो यह मुझे जरूर बताते चलना मैं आगे पढ़ता हूं अब सभी के लिए लिए लिखता है कि educational disaster अब यानि कि disaster जो होता है बच्चो यह वर्ड मैं आपके सामने लियाता हूं इस वर्ड को बड़े गोर से देखिए डिजास्टर वर्ड का मतलब होती है आपदा कलेश जब कोई भी चीज़ मुसीबत के रूप में आपके सामने आती तो वो disaster कहलाती है तो नेचुनल disaster पढ़ते हैं तो उसमें क्या है जैसे earthquake आ गया है ना जी और flood आ गया यह सब क्या है नेचुनल डिजास्टर में count होते हैं तो यहां पर आप पढ़ते चले educational disaster यानि की education में आने वाला जो आगे problems है आपके लिए एक मुसीबत जो आएंगी उसके बारे में कहता है looms यहां प disaster एक था तो इसलिए हैं पर क्या हुआ लूम लिखा गया है अब लूम का मतलब होता है कि कोई बी चीज़ आपको दिक्कत पैदा करेगी प्रेशानी पैदा करेगी तो लूम का मतलब होता है which causes the problem तो आपको जो समस्या पैदा करती वो लूम होता है आगे मैं पढ़ देता ह आप सबी के लिए इसमें देखे क्या कहते है इफ नो सलुशन देखे मैं कितनी बार एक बात को बताता हूं बचो आपको इसी सीख लेनी चाहिए देखे सलूशन सब जानते हैं सलूशन सोते किसी भी चीज़ के समाधान पर आप किसी भी चीज या वेक्ती से पहले अगर न लगाते हो तो इसका मतलब बोट चीज वहाँ पर नहीं है इसका मतलब solutions नहीं है तो no solutions अमने इसमें बोल दिया अब आगे की तरह बढ़ देता हूँ if no solutions अगर कोई solutions नहीं क्या कहता है हाँ आप अब देखे मैं आगे और पढ़ देता हूँ आपके लिए are quickly found are quickly found अगर जल्दी से कोई solution नहीं लिए गए तो definitely आपको दिक्कत आने वाली अब education disaster पैदा हो जाएगा ये बास सच है कि इस lockdown में education का हमने एक पहलो अभी तक नहीं देखा सभी लोग कहते हैं कि online coaching तो चली रहा है online तो बच्चों का classes चली रहा है पर आप एक चीज नहीं जानते dear मैं सिख्षक हूँ online classes से जुड़ा हूँ तो एक घहरी समस्या है online classes की जो बहुत rare लोग जानते है मैं चाहूँगा कि अब मैं इसको पढ़के बताओ आँ आपको एक the covid-19 आप एक एक वर्ड को न देखेगा मैंने कैसे बोला है the covid-19 pandemic आप सब जानते हैं किसी भी आपदा को आप pandemic शब से बोलते है has been with us since almost the beginning of the year यानि कि जो यह वर्ष है इसकी शिर्वात से the beginning of the year का मतलब हुआ business यह मतले इस year की शिर्वात से यह pending हमारे साथ pandemic हमारे साथ है तो एक बहुत प्यारी बात English में पढ़ी जाती है कि कोई भी चीज पास्ट में शुरू हुई और वो अभी भी है पास्ट से शुरू हो के अभी तक है तो ऐसी चीजों में have been या has been लगाते है अब जैसे कि pandemic एक है तो एक होने की वज़े से हाँ पर have ना लग आके हैस लगाए गया है तो यह चीज आपको समझ नहीं थी जैसे हाँ एक वर्ड पढ़ रहे हैं आप almost तो इसी न्यूस के अंदर इसी आर्टिकल के अंदर आपको almost का एक synonym और मिलेगा जो एक्जैम में कई बार आ चुका है with us since almost the beginning अब मैं आगे बढ़ता हूं और देखे इस बात को पढ़ने की कोशिश करते रहे ना बेटा मेरे साथ चलना अब किसी भी चीज़ को सीखते हैं तो आपकी curiosity ही बताती है कि आप कितना सीखने के लिए अगर सर रहें कितना आप सीखना चाते हैं and it is likely to बिटा देखेगा इस बात को कभी मत भूलना यह जो शब्द आपको दिखाए देरा likely to यह वाला वर्ड likely to specially यह किसी भी काम के होने की संभावना को दिखाता है जब हम किसी भी चीज़ की संभावना कहते तो वहां पर likely वड़ाता है and it is likely to continue अब देखे continue का मतलब जार perhaps और शायद beyond और हो सकता है इसके आगे भी चले तो आप यह देखे कि कैसे शब्दों का परियोग किया गया है कि किस तरीके से जैसे एक word होता बेटर टिल यह समय को दिखाता है किस समय तक जब हम से एक समय सीमा तक की बात करते तो मैं तो मैंने एक एक word को बढ़ा करके end of this year अब मैं चाहतों के आगे पढ़ देता हूं आपके लिए और शायद इससे आगे भी चला जाए इस बड़ को बड़े गोर से देखेगा बेटा प्रोफाउंड अब प्रोफाउंड शब्द का मतलब होता बेटा बहुत गहरा बहुत गहरा जब हम कहते ना प्रोफाउं इफेक्ट और ध्यानकी का बेटा जब आप इफेक्ट से परभाव दिखाते तो जिसके उपर परभाव है ओन करके उसका नाम आता है तो इफेक्ट ऑन दी लाइफ सोव जीवन होगे बेटा जीवन किसके वर्चुली इस बड़ को देखी का बेटा है यहाँ पर क्या लिका चैने के दोनों संट एक मैं दूसरी के दूसरे के उससे वर्चुली मैंने एक शब्चे से बोला अब गोडब से सुनते चलए मैंने क्या सॉट्быड daily थोड़ा सा मैं आपके सामने शेर जरू करूं मैं इसको यहां ले रेता हूं सुनिएगा बड़े गोर से इस think का मतलब सोचना होता है और जिस चीज के बारे में आप सोचते हैं आप चाहो तो वहां off लगा लो और चाहो तो फिर आप एक word लगा दो about यानि कि think about कह दो या think of कह दो दोनों का मतलब होता है के बारे में सोचना think of the world wars of 2000 century यानि sorry 20th century तो यह क्या है कि two world wars है कि इसके 20th century के that have had इस बड़ को बड़े गोर से देखना बेटा that have had जिसने अभी तक किया है had a comparable impact comparable impact जिसका पतुलना कर सकते हैं बेटा आगे की तरफ देखें कहते हैं most of us have been confined to कितना प्यारा वड़े कितनी बार exam में आ चुका कि confined के साथ कौन सा preposition आता है कितनी बार exam में पुछा जा चुका कि confined के साथ कौन सा preposition का मतलब किसी एक जगह पर किसी एक place के अंदर हमें रोक देना होता है पर बंद कर देना उसको हम confined word से दिखाते हैं इस बात को बड़े घूर से समझेगे आप तो confined का मतलब किसी place के अंदर में रोक दिना होता है तो confined के साथ जहां पे हमें रोका गया है to करके उस place का नाम आता है तो confined to का मतलब उस place तक हमें जोड़ देना है have been confined to our homes आगे ना पेटा place हमारे घर तक इस pandemic ने हमें क्या किया है रोक दिया है having to adjust और मजबूरी बेटा देखें have to के बाद have to के बाद कोई भी काम आता है तो उसका मतलब क्या है कि हमें करना पड़ता है तो having to adjust यानि कि हमें मजबूरी में adjust करना पड़ता है आगे देखें क्या कहते है adjust our existence as the best as we can और हमें क्या करना पड़ता है अपने existence को उतना best adjust करना जितना हम कर सकते है tens of millions of jobs यानि कि करीबन करीबन 10 million jobs के बारे में बात करा है have been lost गवा दी गई है देखें lose का मतलब किसी चीज़ को गवा देना होता है have been lost किसने गवा यह यह नहीं बता रहा देखेंगा आप किसी भी काम के साथ अगर आप बेकी वर्ब जोड़कर उसको third form में लिख दो तो ऐसी सभी वर्बस में आप उस पर जोड नहीं देते जिसने उसको किया है बलकि आप जोड उस चीज़ पर देते हैं जिसके साथ यह काम हुआ है तो इतनी jobs कम से कम गवा दी गई है and the economy of every country has suffered in varying degrees इसका मतलब अलग-अलग तरीके से अलग-अलग स्तर पर जाके हर देश की जो economy है वो परभावित हुई है यह इसका मतलब है आगे मैं पढ़ देता हूं आप सभी के लिए अप यह देखीएगा बिटा पढ़ते वक्त मेरे कि मैंने किस तरीके से शब्दों का meaning आपको समझाया है और मैं कैसे इसको समझ पा र है मैं उपर ले लेता हूं उसको जी हलका सा येस आप समझेगा थी hospitality, travel, tourism, entertainment and sports sectors have been the most यहां पर वड़ देखीएगा क्या लिखा है इसका मतलब क्या हूआ बहुत जादा बहुत बुरी तरीके से हिट का मतलब इन्होंने परभाव डाला है तो कैसे परभावित हुए बहुत बुरी तरीके से ये वर्ड जो आपके सामने लिखा है वो क्लेमिटी से निखला हो बड़े गलमेटी भी काप करणा होती है एक इन्दीया के इंदर जगह पर गए हैं तो उनकी जो अवस्था millions of migrants हो उनका जो condition है plight है forced to go back forced to go back to their homes on way or the other यानि कि एक या दूसरे रूप में जो अपने घर गए हैं उनकी बात कर रहा है has perhaps been the most pitiable का मतलब दैनिये होता है इसका मतलब भी दैनिये बिटा pitiable शब्द का मतलब भी दैनिये आप कोगे फिर plight का मतलब भी दैनिये है हाँ मैंने बना कहा करा पर फरक देखी आपका plight शब्द एक noun है और pitiable एक adjective है तो जरूरी नहीं कि दो शब्दों का meaning एक जैसा है तो वो एक दूसरे के synonym है synonym होने के लिए उन दोनों का एक category का पार्ट सो स्पीच में एक होना बहुत जरूरी है जैसे noun का synonym noun होता है adjective का synonym adjective adverb का synonym adverb तो यह ध्यान रखेगा आगे देखें क्या कहता है इसको बड़े गोर से देखना बिटा आगे देखें क्या कहता है however not enough attention has been paid to school and college going children कहते हैं यह हावएवर वर समझ लेजे बटा कई बच्चे समझते हैं कि हावएवर का मतलब क्या है हावएवर का मतलब होता है बच्चों बट जब हम जो बात कही है उसका बिल्कुल opposite कहें तो बट कहरा पर enough enough attention का मतलब प्रियाप्त attention और not लग गया तो इसका मतलब प्रियाप्त attention नहीं has been paid to school or college going देखे school going और college going का मतलब है school में जाने वाले और college में जाने वाले बच्चे children who are the foundation of our future जो हमारे भविश्य की नीव है from March when an official official lockdown started जब March में official lockdown शुरू हुआ schools and colleges all across the country मैंने कितनी बार आपको पढ़ा है किसी जगे से पहले अगर across आता है तो उस पूरी जगे की बात हम करें होते हैं तो all across the country have been closed यानि कि जो schools and colleges हैं पूरी country के अंदर बंद कर दिये गए आगे मैं पढ़ देता हूँ आप सभी के लिए क्या कहता है कि यहां में लियाता हूँ आप बड़े गोड़ से देखेगा and the closure देखिए closure का मतलब बंद किसी भी चीज़ का बंद होता है the closure and the closure will remain in effect till at least the end of this month हो सकता है कि यह जो closure है वो सितंबर के महीने के अंतर तक चले और परहाप्स इवन लोंगर और हो सकता है कि closure ऐसे और आगे भी चला जाए यहां मुझे भी कस्ट है थोड़ा सा ऐसे classes को हम constant आगे delay करे जा रहे हैं इसमें बहुत गहरा नुकसान हम बच्चों का कर रहे हैं सरकार को इस विशे में सोचना चाहिए उनको करना चाहिए आप हम दो-दो slots में बच्चों को बुला लेंगे सभी स्कूल के college के जो बच्चे बड़े हैं जो केर कर सकते हैं अपनी पर यहां सरकार को थोड़ा सा इसके विशे में सोचना चाहिए जो मुझे लगता है आपको क्या लगता है that I don't know in most other countries, अधिकतर countries में the lockdown was announced earlier बहुत सारी countries में lockdown पहले announce किया गया then March but has not been lifted यानि कि अधिकतर countries में lockdown को हटा दिया गया है specially education को भी वहाँ पर खोल दिया गया है यह बात सच है और यह इसका मैं यह कहता हूं बहुत सारे आप मेंसे हो सकता है कि इसे गलत कहते होंगे पर जो बच्चे अपना care कर सकते हैं अभी भी क्या बच्चों COVID-19 का परभाव स्कूल में जाने वाले college में जाने वाले बच्चों पर नहीं पढ़ रहा है definitely पढ़ रहा है क्या उसे अब एक ची बताईए आप क्या आप उनके chances घट गए है कि उनको coronavirus नहीं होगा बच्चे ऐसी घुम रहे है वही क्रेक जैक और यह सब कुछ खा रहे है चेप्स लेज वो सब खारे कम से कम स्कूल में जाएगा बच्चे का धंग से खाना खाता बच्चा तीन बार खाना खाता है यहाँ घर पर रहके एक बार भी धंग से दो बार भी मुश्किल से खाना काता है आगे देखे क्या कहता है for many educational institutes यानि की ऐसे institutes जो education से जुड़े हैं with restrictions of course like the compulsory wearing of masks यानि कि schools में marks का पहनना compulsory कर दिया social distancing and sanitizing of classrooms यह सार in the UK for instance schools have reopened despite continuing coronavirus infection के बावजूद भी schools को खोल दिया गया है it has taken into account और यह देखे यह संग्यान में आया है इसका मतलब विचार में आया है देखे क्या मैं उपर लिया तो यह आप पढ़ते हैं बेटा देखी क्या taken into account that the risks involved arguing that there is no real substitute yet for providing children with physical classrooms and face to face interaction with their teachers तुन्होंने कहा कि यह अपने दिमाग में देखे सब के सामने आई यह और कोई दूसरा तरीका है भी नहीं कि कैसे आप बच्चों से face to face मिलकर उनको classes देंगे even though the number of children in the classroom will be restricted हाँ एक तो बात है कि class में बच्चों की संख्या restricted कर दी इसका समाधान है हमारे पास भी है अगर हमें सरकार अलाओ करेगी तो definitely हम बच्चों को बुलाएंगे और जहां एक भी दिन नहीं पढ़ा पा रहें वहापते में क्या करेंगे तीन दिन चार अपनी लिया है but many have to do so in the near future पर बहुत सारों कोई near future में शायद करना पड़ेगा earlier a staggering staggering का मत्रोंता पिटा शॉक कर देने वाला हैरान कर देने वाला 3.1.3 billion of the world's children the entire अब देखे आगे इसमें क्या कहना चाहता है मैं इसको पढ़ देता हूँ आप सब के लिए आप इसमें यह देखे बिटा मैं इसका हिंदी मीनिंग नहीं समझा रहा हूँ अच्छा एक बात है newspaper reading से आपका passes reading भी अच्छा होता आपका close test भी अच्छा होता आपका PQRS भी अच्छा होता है पर आप यह मत देखे मैं इसकी हिंदी कैसे बना रहा हूँ आप यह देखे क for which global solutions need to be found urgently तो हमें क्या करना चाहिए कि global solutions भी बहुत तर्ज पे urgently का मतब तुरुबन पराव से निकालने चाहिए if not अगर नहीं होता तो we face the prospect of a generation of educationally stunted children who will find it difficult to cop as adults तो देखिए यहाँ पर क्या कहता है कि यहाँ पर बच्चों के पर बहुत गहरा प्रबाव पड़ेगा और जब वो अडल्ट होंगे यानि कि अपने वेस्क दोर में जाएंगे तो इस एक lockdown का उनके पर बहुत गहरा बुरा प्रबाव पड़ेगा here I intend to say देखिए intent to का मतलुत है जब हम किसी काम के पीछे अपने intention को बताते हैं किस intention के साथ में बात कह रहा हूं here I intend to only deal with the children deal with का मतलुत है किसी चीज़ का सामना करना तो deal with the challenges faced by our country तो कह रहा है कि मेरा केवल यहां पर एक ही मुद्दा है कि मैं कैसे अपनी के अंदर जो challenges है उनको deal करू being a member of the Delhi public school society मैं एक पब्लिक डेल जिन राइटर ने लिखा है वो बता रहे है being a member of the Delhi public school society उसका एक सदस्य होने के वज़े से which either directly runs or has franchised out over 200 private schools all over India तो यह डेली पब्लिक जो स्कूल की society है वो अपना भी चलाती हो उसने franchise भी दे रहे हैं कितनी दे रहे हैं यहां पर इन्होंने बता दिया आगे मैं पढ़ देता हूं देखी क्या कहता है मैं इस पैसेज को यहां तक पढ़ूँगा और आपके ना गुरूप में जो टेली ग्राम का गुरूप है उसके इंदर इसका लिंक डाल दूँगा और इस अकबार का वहां पर पढ़िएगा बिटा मैं थोड़ा सा नीचे, यहां तक, यहां तक देखी कह एक एक्सपोस्ट का मतलब हुता है जब कोई चीज्ग ही आप तक पहुंची है तो है है मैं समस्या को फेस कर चुका हूं यह मैंने महिस्पूस हीए है, the promise that the schools are now grappling with, better grapple with का मतलब किसी भी चीज़ का, जैसे deal with होता है, सामना करना, ऐसे grapple with का मतलब भी सामना करना होता है, consequence to the pandemic, with the sudden physical closure of schools, अचानक से schools का ऐसे बंद कहो जाना, इसकी वज़े से बहुत बड़ी दिक्कत आई है, उसके बुरे परभाव, schools ने जहले, आगे देखे क्या कहता है, यहां पर, इस लाइटर के द्वारा क्या कहा जाता है, online teaching has become absolutely essential, online teaching बहुत जरूरी हो गई है, for 240 million children and 9 million teachers, और 9 million teachers के लिए इतने students के लिए, wide-ranging implications, बिटा, implications of this, किसी भी चीज़ के बुरे परणाम, of this, are slowly drawing us, drawing on us, उसके बुरे परभाव हों पर आ रहे है, देखे कैसे, मैं इसको आगे पढ़ देता हूँ, आप सभी के लिए, यह देखे क्या कहता है, कैसे आ रहे, children, parents and teachers, four years ago, there were only 1.6 million Indian users for the online education, यानि कि इसके केवल इतने users थे, market, but next year, that number is expected to skyrocket to 10 million, यह इतना हो जाएगा, giving an indication of the phenomenal growth and importance, importance of online learning, enormous adjustments are going on, बहुत सारी adjustments होती में, किसी भी चीज़ को लेके, आप ढलते हो, ढलते हो, तो वो चल रही है, to be needed for teachers and their students alike, यानि कि दोनों के लिए, eye to eye contact between the teacher and students, in a physical classroom, even with 30 to 40 students, is essential, बहुत ज़्यादा जरूरी है, अब मैं चाहूँगा, कि स्पैसिस के आगे, जो लिखा है अगला, एक paragraph मैंने नहीं पढ़ा है, उस paragraph को आप पढ़के देखें, कि उसमें है क्या चीज़, जब आप उसे एक बार पढ़ेंगे, तो आप उसमें सीखेंगे भी बिटा, है न एवरीबड़ी, यस ये नो, तो मैं चाहता हूँ कि उसको आप पढ़िएगा और उसको सीखेंगा, इसी के साथ आज के इस सेशन को मैं आपे खत्म करता हूँ, अपने कमेंट्स में ये बताना ना भूलें कि आपको कैसा फिल हूँ आज, धन्यवाद, थैंक यू, थैंक्स अलॉट